गुमावाली लकीरों को कागस पर सिलना गुमावाली सिलाई कपड़ों पर पाई जाने वाली दूसरी तरह की सिलाई है आपको यह गुमावाली लकीरें, महिलाओं और पुरुषों के कपड़े को सिलने में जरूर काम आएंगे इस पार्ट में आप यह सीखेंगे किस प्रकार एफ़ोर कागस पर गुमावाली लकीर के जरिये सीधी सिलाई करेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंध तक आप सीख जाएंगे, सिलाई मशीन के साथ एफ़ोर कागस पर गुमावाली लकीर के जरिये सीधी सिलाई कर पाएंगे अब हम उन औजार एवम सामग्रियों से परचित होंगे जिससे कागस के पन्नों पर गुमावाली लकीर के जरिये सिलाई का अभ्यास करेंगे आपको एक पिंसिल, कॉमपस और एफ़ोर शीट कागस की जरुरत होगी अब हम यह देखेंगे किस प्रकार गुमावाली लकीर के जरिये एफ़ोर शीट कागस पर सिलाई करेंगे चरण एक घूमी हुई लकीरों से युक्त कागस को प्रेसर फुट के नीचे रखिये कागस पर सिलाई करते वक्त धागे को सुई में न पिरोएं घूमी हुई लकीरों से युक्त कागस को प्रेसर फुट की नीचे रखते वक्त यह ध्यान रखें कि अधिकतर कागस बाई ओर हो चरण दो कागस पर बनाई हुई घुमावाली लकीरों के उपर से सिलाई शुरू करें कागस पर बनी हुई लकीर को नीडल पॉइंट की नीचे रखें सिलाई मशीन के प्रेसर फुट लिफ्टर को दाहिने हाथ के जरिये नीचे के ओर दबाएं और कागस को प्रेसर फुट की नीचे स्थापद कर दें ट्रेडिल को चलाते हुए मशीन के फ्लाइवील को दाहिने हाथ से अपने तरफ खींचें चरन तीन ट्रेडिल को समान रूप से चलाईए और कागस को अपने दोनों हाथों से नियंतरत करें ट्रेडिल को अपने पैरों से कायम रूप में चलाते रहें सिलाई करते वक्त अपने दोनों हातों से कागज को नियंतरत करें मशीन के चलने के अनुसार फीड डॉग अपने आप से ही कागज उठा लेगा पर आप अपना ध्यान सुई और प्रेसर फुट पर रखें ताकि आप सिलाई के सही लकीर को जारी रखें कागज को सिलाई के दौरान व्रित्ताकार में घुमाए कागज को आगे बढ़ाते वक्त आपको कायम रूप से उसको व्रित्ताकृती में घुमानी होगी जिससे आप कागज पर बनाई गई घुमावाली लकीरों के अनुसार सिलाई कर सकते हो चरन पांच घुमावाली लकीर पर सिलाई करने पर इस अभ्यास को दोहराएं पहली घुमावाली लकीर को पूरा करने पर अगले घुमाव के ओर बढ़िये और पहले जैसे ही दोहराएं दूसरी घुमावाली लकीर को पूरा करने पर अन्य लकीरों के सिलाई एक के बाद एक पूरा करें अब हम विशेश चर्णों को याद करेंगे घुमावाली लकीरों से युक्त कागस को प्रेसर फूर्ट की नीचे रखें कागस पर बनी हुई घुमावाली लकीर पर सिलाई शुरू करें फ्रेडल को समान रूप से चलाते हुए कागस को दोनों हाथों से नियंतरत करें सिलाई के दोरान कागस को वृत्ताकार में घुमावाली लकीर पर सिलाई पूरी करने पर इस अभ्यास को दोहराएं अब आप घुमावाली लकीरों की सिलाई एफोर शीट कागस पर अभ्यास कर सकते हैं अगले पार्ट में हम घुमावाली लकीरों और कोनों को कागस पर सिलना सीखेंगे